Why evaporation causes cooling. जो जो सरफेस पे मॉलिक्यूल्स होते हैं, the molecules which are present on the surface of the liquid, वो हीट ऑब्जर्व करेंगे, जिसकी वजह से उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाती है। और जैसी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी वो अट्रैक्शन छोड़ देते हैं बाकी लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के साथ, वो अट्रैक्ट करना छोड़ देंगे और वो वेपर बन जाएँगे। इनकी काइनेटिक एनर्जी सेम होती है, पर जैसे ही इनकी काइने जैसे ही वो हीट ऑब्जर्व करेंगे सरफेस से, उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएँगी जो मॉलिक्यूल्स वाटर के ऊपर वाले सरफेस के ऊपर है, और उनकी काइनेटिक एनर्जी जैसे इंक्रीज होगी तो वो अट्रैक्ट नहीं होंगे बाकी मॉलिक्यूल से और वो वाटर वेपर्स फॉर्म हो जाएँगे। और अब काइनेटिक एनर्जी तो उन्होंने सराउंडिंग से ली है, आसपास से हीट ली है, बाकी मतलब बाकी मॉलिक्यूल से हीट ऑब्जर्व की है, उनके पास तो अपनी हीट ऑब्जर्व ज़्यादा नहीं थी, तो ही तो वो लिक्विड थे। उन्होंने जैसी सरफेस मॉलिक्यूल से हीट ऑब्जर्व की उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, और उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ी तभी तो वो वाटर वेपर्स बने। तो जहाँ से उन्होंने एनर्जी ली है, decrease the kinetic energy of the remaining molecule causes cooling. जो बाकी मॉलिक्यूल्स उन्होंने एनर्जी ली सर, एनर्जी ली ताकि काइनेटिक एनर्जी उनकी इंक्रीज हो सके, तो उन मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो चुकी है, तो वो cooling हो जाएँगे, वो cooling कॉज करेंगे। सो यही रीज़न है कि why evaporation causes cooling. Evaporation means जो वाटर के अंदर जो लिक्विड है, लिक्विड के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो वेपराइज हो जाएँगे। ऐसा क्यों? क्योंकि उन्होंने एनर्जी एब्जॉर्ब की है। अब एनर्जी एब्जॉर्ब की तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई उनकी, तो इसी कारण वो वाटर वेपर्स बन गए। इसका एक और मतलब लिखना कैसे, दूसरे वे से भी समझ सकते हैं। Evaporation produces cooling as the particle at the surface of the liquid gain energy from the surrounding and change into vapors and they producing cooling. वही है जो लिक्विड है, लिक्विड के सरफेस के ऊपर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बाकी मॉलिक्यूल्स से एनर्जी गेन करते हैं, जिसकी एनर्जी, एनर्जी ले लेते हैं, जो लिक्विड के अंदर मॉलिक्यूल्स होंगे उनसे एनर्जी ले लेंगे और वो खुद तो वेपराइज हो जाएँगे, पर जो बाकी मॉलिक्यूल्स रह जाते हैं, जो बाकी मॉलिक्यूल्स रह जाएँगे उनके पास जो एनर्जी है वो कम हो जाएगी, सो वो cooling प्रोड्यूस कर देंगे। So this is the answer.